नमस्कार किसान बायो, स्वाकत है आपके अपने यूटूब कैनल फार्मिंग जोन में तो मेरो नाम है अमजद और आज मैं आप लोगों को बताने के लिए आए हूँ पुराने ट्रेक्टरों के बारे में आप मेरे पीछे देख रहे हैं विशाल रेंज, इसमें आपको मैसी के ट्रेक्टर मिल जाएंगे, आपको इसमें फारम ट्रेक के ट्रेक्टर मिल जाएंगे, सबी कंपनियों के ट्रेक्टर आपको इसमें मिल जाएंगे तो आज मैं आपको इन ट्रेक्टरों के बारे में बताने के लिए आया हूँ, क्या model होगा ट्रेक्टर का, क्या condition होगी और क्या कीमत होगी, यही सारी बाते मैं आज आज आपको वीडियो में बताने वाला हूँ, तो हमसे मिलेंगे यहां पे जो पुराने ट्रेक्टर देखते हैं, वो हमसे मिलेंगे और इन ट्रेक्टरों के बारे में बताईएंगे, तो चलिए आपका टाइम ना लेते हूए, वीडियो शुरू करते हैं, तो मिलते हैं, सर आईए, नमस्पाइजि, के सोनाली का सभी कंपनियों के तो आज हमारे किसान भाइयों को कौन से ट्रक्टर के बारे में बताने वाले बताएंगे तो सबसे पहले शुरुआत कीजिए कौन से ट्रक्टर के बारे में बताने वाले मैसी 245 तो आप देख रहें किसान भाइयो यह मैसी 245 जो की 22 यह यह ब्यूतर है बिल्कुल नएया टैक्टर है खोर निकख नहीं से निकला हो बी नब्बे गंटे में कुछ भी नहीं बिगड़ता है तो जो भी और आप देख सकते हैं इसमें दोनों तरफ आपको वेट मिल रहे हैं 35-35 केजी का वेट आपको मिल जाता है और यह यह जो 245-50 हमी में आता यह टेक्टर किसान काफी अची तरीके से जानते हैं पूस्ते हैं इस की पोजिशन देख सकते हैं नया टेक्टर है और राजिस्थान का नंबर है आजे जीरो टू अलवर का नंबर है रेट नेगोशीयबल इसमें कुछ उपर नीचे हो जाएगा आएंगे तो बिल्कुल करें तो आप देख सकते हैं 15-1000 रूपे आपको नेगोशीयबल है रेट 241 गोल सेप में हैं काफी किसान मुझे कमेंट करते हैं कि गोल सेप में हमें बताइए मैसी फर्गूर्सन 241 यह 2021 नवंबर में लॉंच हुआ था ट्रैक्टर जो की काफी डिमांडेबल है अभी भी यह ट्रैक्टर और काफी किसानों की पहली पसंद बना हुआ है यह 21 मॉड का दुनिया ट्रैक्टर में बिल्कुल सूखा है छत्री आपको मिल जाएगी लेकिन कपड़ा आपको लगवा चड़वाना पड़ेगा इसमें भी आपको 35 कजी का वेट मिलता है दोनों तरफ जो की कंपनी आपको लगा के दियार वही वेट आपको इसमें मिल रहा है इसमे और आपको रुक मिलेगा अभी लगा हुआ निए लगिन पाफली सब कुछ मिले गा पटरली भी मिलेगी então यह काफि आ किसानों का जो पसंदीजा ट्रैक्टर गोल सेट में आप देख सकते हैं यह गोल शेप में जो ट्रैक्टर है 241 ट्रैक्टर गोल सेप में आपको मिलने वाला है तो अगर आप यह ट्रैक्टर खरीदना चाहते हैं तो कीमस्त पूसते हैं कितनी है आपको मिल रही है अगर आप यह ट्रैक्टर लेना चाहते हो तो ट्रैक्टर इस्टेशन अलवर राजिस्तान के अंदर आपको आने पड़ेगा और यहां पर तिरंजी लाल जी से संपर कर सकते हैं उसके बाद में अगला ट्रैक्टर हम पूछते हैं सिरंजी लाल जी से कौन सा ट्रैक्टर होने वाला यह 241 चौकर्स हो में 21 मोडल है यह भी नए ही ट्रैक्टर है ओलवर नंबर है आप देख रहे हैं अलवर नंबर ट्रैक्टर है और ब्रेक्टर है ऊचे पाइदान है आपको बताएंगे 85% 85% साथ के टायर मिल जाएंगे किसान बाइओ जो भी कोई किसान बाइस ट्रैक्टर को लेना चाहता हो यहां पर ट्रैक्टर इस्टेशन में आपको आना पड़ेगा और यहां लिफ्ट के साथ में आते हैं पूछते हैं कीमत क्या रखिए इस छैलाक रूपए में आपको मिल राएं कितने घंटे हो गया VERK ग्यारा सो गंटे चला तो जादा नहीं चला हुआ ट्रैक्टर घंचर में कोई कमी तरीक अगाठ लेना चाहते हो था ट्रहस टैक्टर इस्टेशन और आन अदर आकर यह ठाक्ष tack । आकर लेके जा सकते हैं सब्सक्राइब करते हैं चालीज पैसे साथ के आपको टार मिलने वाले हैं और राजिस्तान का नंबर वन टेक्टर आपको मिलने वाला है जो कि सैलिंग में नंबर वन आता है मोडल कौन से बता है सर आपने सत्रा मोडल अलवर नंबर सब चार लाक रुपे में टेक्टर मिलता है लास्ट प्राइज नहीं है यह नेगोशियबल है आप पीछे का हिस्सा देख सकते इसमें आपको हुक मिलेगा जो कि तीन स्टेप में आपको मिलने वाला है यह थारी मिलेगी सा फटेश साथ मिलेंगे इसकी चीमत बताये वह आपने क्या बताई एंसा है सब्लूभे 40000Rlungen इस क मिलता है अगर आप एकने राना चाहते हैं तो आप आप प्रक्रजिस्थान के देश्सान अंदर आप संपड Прote उसके बाद में यह 245 है PD में यह आप देख रहें 245 ट्रेक्टर है इसमें आगे बंफर लगा हुआ है और जे स्रीज का यह ट्रैक्टर है अठारा मोडल है सर अलवर नंबर है क्या कीमत रखिए इसकी पांच लाक पांच लाक रुपए में मिलता है साथ के आधे टायर है साथ के नॉर्मल चला कितने गंटे चला होगा यह अठारा सो गंटे ट्रैक्टर चला है तो फट्टा आपको साथ में मिलेगी पटली भी साथ मिलेगी उसके बाद में हम बात करते हैं अगला ट्रैक्टर यह आप देख रहे हैं एक हजार पैंटीस पैंटीस अठारा मोडल है आपको फाइनिस हो जाएगा अगर कोई लोकल का किसान यह वीडियो देख रहा हो डिस्टिक का अलवर डिस्टिक का तो आपको 30-40,000 रुपे देने पड़ते हैं और यह ट्रैक्टर आप लेके जा सकते हैं क्योंकि यह जो ट्रैक्टर है आपको फाइनिस पर भी उपलब्द मिल जाएगा चिरण जी लाल जी फाइनिस हो जाएगा इस पर चार लाग का ल अलवर नंबर यह ट्रैक्टर अलवर नंबर ट्रैक्टर आपको मिलने वाला है तो अगला ट्रैक्टर आप कौन सा दिखा रहे हैं पिर यह देख्रें हें आप बनलब ऑ्पें 241 ट्रैक्टर में कहीं कोई कमी निए पीछे का टायर कितने पर्षंट होंगे वागा और और आगे के टायर आगे के भी आदे ही हैं साफ सुतरा कलर है वैसे तो कहीं-कहीं पर पप्डि आप देख सकते हैं यहां पे जरूर पप्डी है ट्रेक्सर में क्योंकि मॉडल थोड़ा नीचा इस वज़े से पप्ड़ी है नार्मल पप्डी है बाकी पूछते हैं कीमत लाग पीछे का आप देख सकते हैं पूरा व्यू आपको टायर कितने होंगे आधे टायर है और इसमें आपको वेट और मिल जाता 35 kg का वेट है यह इसमें आपको यह देख रहे हैं बैटरी या साइड में लगी हुई है बैटरी तो यह टेक्टर अगर आप लेके जाना चाहते हों तो यहाँ पर आप आ सकते हैं टेक्टर इस सेशन अलवर के अंदर के अंदर